चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबा लीजिए, जिससे आपको समय पर अपडेट मिलते रहें।
सर्वप्रथम मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ। इस वेबिनार में उपस्थित सभी साथियों को मेरा बहुत बहुत नमस्कार। तथा मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि अधिक से अधिक लोग इस प्रोग्राम में जुड़ गए होंगे। आज का सेशन है इंटरनेट पर कार्य, जिसका प्रेजेंटेशन मैं वरुणेश मिश्रा, जिला सुल्तानपुर से आपको मैं थ्योरी सेक्शन समझाऊंगा। तत्पश्चात श्री प्रशांत चौधरी जो जिला बिजनौर से हैं वो आपको प्रैक्टिकल सेशन समझाएंगे, और श्री ऋतिक वर्मा जी हैं वो भी आपको साथ साथ में जिला उन्नाव से हैं वो आप वो भी आपको असिस्ट करेंगे। अब आज के जो टॉपिक्स हैं कि before starting of this session कि जो सब टॉपिक्स मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ आज किस किस टॉपिक पे हम आपको समझाएंगे। ये है फर्स्टली है इलेक्ट्रॉनिक मेल, जिसको हम ईमेल के नाम से जानते हैं। उसके बाद है वेब मेल प्रदाता, ईमेल का खाता कैसे बनाएंगे, इसको हम कैसे थियोरेटिकली समझाएंगे, बाद में प्रैक्टिकल सेशन भी आपको समझाया जाएगा। फिर ईमेल कैसे भेजा जाता है, ईमेल देखना और देखने की पुष्टि करना, afterwards instant messaging, internet chatting, social networking, search engine, URL और सिक्योर्ड साइट्स कि सिक्योर्ड साइट्स क्या क्या होते हैं। First we will start from the electronic mail. Electronic mail सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इलेक्ट्रॉनिक मेल से। इलेक्ट्रॉनिक मेल से जिसे हम ईमेल के नाम से जानते हैं, ये भी आप सभी जानते हैं कि ईमेल को फुल फॉर्म है इलेक्ट्रॉनिक मेल, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम ईमेल कहते हैं। यदि हम इसके बारे में संक्षिप्त में या इसके हिस्ट्री में जाएं तो इसका आविष्कार 1972 में किया गया था। स्टार्टिंग में टेक्नोलॉजी की स्टार्टिंग समझ लीजिए कि पहले तो सब कुछ ऑन द पेपर होता था, बट 1972 में श्री रे टॉमलिंसन द्वारा किया गया था और इन्होंने ही पहला ईमेल संदेश भेजा। जैसे कि ईमेल की पहचान एट की चिन्ह से की जाती है, ये भी श्री टॉम रे टॉमलिंसन द्वारा ही किया गया था। हम रे रे टॉमलिंसन को एक प्रोग्रामिंग एक प्रोग्रामर के रूप में जान सकते हैं, जैसे आजकल प्रोग्रामर होते हैं, वैसे उस समय 1972 में ये एक बहुत बड़ा ही आविष्कार किया, जिसका आज के समय में मैक्सिमम प्रयोग होता है। पेपरलेस वर्क के लिए सबसे अच्छा ईमेल ही जाना जाता है। तो वैसे ही श्री टॉमलिंसन जी ने ही 1972 में ही ये काम कर दिया था।
श्री टॉमलिंसन जी ने अर्पानेट के द्वारा में, ये एक कंपनी है अर्पानेट, जिसे कल श्री प्रशांत सर ने बताया था, अर्पानेट के डिस्क्रिप्शन बताया था क्या क्या कैसे है। तो इसे श्री टॉमलिंसन ने अर्पानेट के द्वारा उसके साथ कोलेबरेट करके ईमेल को एक नया डायरेक्शन दिया, एक नई दिशा प्रदान की। अब हम ईमेल के अन्य स्टेप्स के बारे में जानकारी प्रदान करेंगे, जैसे कि श्री टॉमलिंसन जी ने ईमेल को नया जन्म दिया, परंतु यदि हम ईमेल के शाखाओं के विकास के बारे में जानें तो इसके जनक, इसको जन्म दिया एक भारतीय ने जन्म दिया है, जिसको हम श्री वी ए शिया अदुरई के नाम से जानते हैं। इसमें आप पीपीटी में देख भी रहे होंगे कि श्री वी ए शिया अदुरई का नाम मेंशन है। और उन्हों उनके बारे में अगर हम बताएं तो श्री वी ए शिवा अदुरई का जन्म उन्नीस के उन्नीस में मुंबई में हुआ था, परंतु जब वे सात वर्ष के हुए तो अपने परिवार के साथ श्री अदुरई अमेरिका चले गए। वर्ष 1978 में एक 14 वर्षीय हाई स्कूल के छात्र के रूप में उन्होंने कंप्यूटर प्रोग्रामिंग का अध्ययन करने के लिए वो न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी में चले गए। और समर वेकेशन, जैसे ही आज के स्कूलों में समर वेकेशन होता कुछ होता है, तो मात्र चौदह वर्ष के ही जब उनकी एज थी तो एज प्रोग्रामर के रूप में उन्होंने बहुत कुछ लर्न किया। फिर जब वे 19 वर्ष के हुए तो उन्होंने एक सॉफ्टवेयर बनाया, ईमेल का सॉफ्टवेयर, जिसकी कई शाखाएं हुई, और उसको उन्होंने कॉपीराइट भी उसका रजिस्टर्ड कर लिया कि और भी कोई यूज़ ना कर पाए। उसको एक विशेष रूप दिया जिसमें आज भी मैक्सिमम टाइम यूज़ होते हैं, जिसमें होते हैं इनबॉक्स होते हैं, सेंट आइटम्स होते हैं, फोल्डर्स होते हैं, मेमो होते हैं और भी शाखाएं होती हैं। तो ये इलेक्ट्रॉनिक मेल की हिस्ट्री थी जिसके बारे में मैंने आपको बताया। फिर अब हम नेक्स्ट स्टेप पे जाते हैं, ईमेल। ईमेल में क्या-क्या होता है? जैसे ईमेल हम लोग यूज़ करते हैं तो उसमें तीन भाग होते हैं, एक हो सॉरी दो भाग होते हैं, एक होता है यूज़र नेम होता है और सेकंड होता है डोमेन नेम। यूज़र नेम जैसे X Y Z at the rate Gmail dot com, X Y Z at the rate Yahoo dot com. तो यूज़र नेम जो एक्स वाई जेड का मैं बात कर रहा हूँ, जो फर्स्ट पार्ट होता है उसको हम यूज़र नेम कहते हैं। इसको ये एट के पहले वाला भाग होता है, इसको यूज़र नेम कहा जाता है। और एट के बाद वाले भाग को कहते हैं डोमेन नेम, मतलब जिस कंपनी के नाम से, फॉर एग्जांपल गूगल के नाम से है, जीमेल गूगल की सर्विस प्रोवाइडर है, और याहू है, रेडिफ है, लाइव है, आउटलुक है, कई ऐसी कंपनियां हैं जो वो अपने डोमेन नाम से अपनी सर्विस प्रोवाइड करती हैं।
और वो जो भी आपकी सुविधा है, जो भी आपकी इंफॉर्मेशन है, उसको शेयर करने में मदद करती हैं। अब हम वेब मेल प्रदाता मीन्स जो सर्विस प्रोवाइडर है, अलग-अलग, जैसे जीमेल एक सर्विस प्रोवाइडर है, ईमेल के सर्विस प्रोवाइडर कौन-कौन से हैं, एक है जैसे जीमेल है, याहू मेल है और आउटलुक है। अब अगर इनकी हम हिस्ट्री में जाएं, हिस्ट्री में जाएं तो ये जीमेल तो गूगल की सर्विस प्रोवाइडर है, जिसके इस समय सीईओ हैं श्री सुंदर पिचाई है। ये इंडियन इंडियन सीईओ हैं जो गूगल में इस समय यूएस में इस समय स्थापित हैं और ये सर्विस प्रोवाइडर है जीमेल के, गूगल के सर्विस प्रोवाइडर हैं और इस समय सबसे ज़्यादा यूज होने वाली सर्विस भी गूगल ही है। आफ्टरवर्ड्स आते हैं याहू मेल। अगर याहू मेल के हिस्ट्री में जाएं तो याहू मेल सर्विस की लॉन्चिंग 8 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे में हुई थी। ये एक अमेरिकन बेस्ड कंपनी है और इनका इस समय जो टाई अप चल रहा है, इनका टाई अप चल रहा है वेराइजन के साथ। ये एक सब्सिडरी है और हिस्ट्री में इनके दो लोग इसकी याहू की शुरुआत की थी 1994 में, जिनका नाम था जेरी यंग और डेविड फिलो। और ये जो भी सर्विस देते थे कि उन अपनी सर्विस प्रोवाइड करते थे, जो भी अपनी सुविधा देते थे, इसका जो भी कमाई का जरिया था जैसे न्यूज़ के माध्यम था और विज्ञापन जिसको कहते हैं एडवर्क के नाम से कहते हैं, उसके थ्रू ये सब कमाई भी करते थे। और कुछ ही सालों में, कुछ ही समय बाद जैसे याहू ने इंटरनेट सर्फिंग को भी अच्छा रूप दिया। आप गूगल तो काफ़ी बाद में आया था, बिफोर ईयर 2000 या उससे पहले ही गूगल ने सब कुछ किया था। अब हम याहू नाम है, ये तो शॉर्ट फॉर्म है याहू का, अगर फुल फॉर्म हम बताना चाहें तो इनका जैसे फुल फॉर्म है yet another hierarchical officious oracle. ये याहू का फुल फॉर्म है जिसको दो लोगों के साथ मिलके इन्होंने नाम दिया था। बट याहू का सबसे पहला नाम था Jerry's guide to the world wide web, इस नाम से ही जाना जाता है। जैसे जेरी यंग ने इसका नाम डिस्क्रिप्शन नेम, डिस्क्रिप्टिव नेम दिया था। याहू ने इसमें जैसे पीपीटी में आप देखिए, प्रेजेंटेशन में आप देखिए कि याहू इस समय लिखा हुआ कि ये आज सर्विस आजकल भूल अवस्था में चल रही है। मीन्स यही है, याहू को कई ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ मिली कि कुछ अच्छा कर ले, कि उन्होंने उनको ऐसा भी, इनके पास ऐसे भी मौके आए कि इनको ऑफ़र मिला, जैसे फेसबुक से ऑफ़र मिला, वो फेसबुक को भी चाहे खरीद लेते, चाहे माइक्रोसॉफ्ट को भी, आप माइक्रोसॉफ्ट का भी ऑफ़र आया कि आप इनके साथ टाई अप करके या और भी अच्छे से कमाई कर ले। बट अपनी जिसको समझ लीजिए भूल अवस्था समझ लीजिए या गलती समझ लीजिए, उन्होंने ऑफ़र को ठुकरा दिया।
अब जैसे फेसबुक को भी खरीदने का मौका मिला सर सन 2006 में अगर हम जैसे 2006 में गूगल की तरह याहू के पास भी ऐसे फेसबुक खरीदने का मौका था। बट याहू ने फेसबुक के लिए एक अरब की डॉलर की बोली लगाई थी, पर अपनी शेयरों की गिरावट की वजह से उसको घटाकर पचासी करोड़ डॉलर कर दिया। बट यही है मार्क जकरबर्ग जैसे फेसबुक के प्रदाता हैं, फेसबुक के सर्विस प्रोवाइडर हैं। उन्होंने सोचा कि हाँ एक ऑफ़र होता है कि चलो ठीक है, हमको इतना प्रॉफिट नहीं मिल रहा है, इतना लाभ नहीं मिल रहा है, खैर किसी तरह क्या करते हैं, हम खुद ही इसको रन करते हैं। बट आज की सिचुएशन ये देखा जाए तो फेसबुक का जो इस समय मार्केट वैल्यू है 250 अरब डॉलर से भी ज़्यादा है, जो एक बहुत बड़ी वैल्यू होती है। और आउटलुक की तरफ अगर जाएँ तो आउटलुक जो सर्विस प्रोवाइडर है ये माइक्रोसॉफ्ट की सर्विस प्रोवाइडर है और इनका भी बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। जैसे आजकल लैपटॉप्स आ रहे हैं, सब कुछ आ रहे हैं। इस समय जैसे हम लोग चैट वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर रहे हैं या प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, ये एक तरह से आईडी जो माइक्रोसॉफ्ट की आईडी है, तो इसका हम लाइव डॉट कॉम या आउटलुक में भी प्रयोग कर सकते हैं। अब हम आपको इन्फॉर्मेशन देंगे कि ईमेल खाता कैसे बनाया जाता है। फॉर एग्जांपल जैसे आपको पेज पे डिस्प्ले हो रहा है कि गूगल डॉट कॉम, आप टॉप पेज पे देखिए उस पर लिखा हुआ है कि जीमेल अकाउंट बनाने के लिए या सर्च इंजन में जाके आप सर्च करिए जी how to prepare the Gmail account या जीमेल आप डाल दीजिए। जब आप इसको खोलेंगे, जीमेल डॉट कॉम खोलेंगे, तो सबसे पहले साइन अप का ऑप्शन आएगा फॉर या आएगा क्रिएट एन अकाउंट। जब आप क्रिएट एन अकाउंट में क्लिक करेंगे, सेकंड पेज पे आएंगे तो उसके बाद आपके पास ये ऑप्शन आएगा। इसमें आएगा कि आप फर्स्ट नेम फिल करना है, फर्स्ट नेम अपना फिलअप करेंगे, then last name fill up करेंगे। आपको जो मन पसंदीदा आपको यूज़र नेम को सिलेक्ट करना वो भी आप डाल सकते हैं। आप क्लिक करके देखेंगे यूज़र नेम, आप सपोज कुछ भी एक्स वाई जेड आपने फिल किया, अगर यूज़र नेम अवेलेबल है और ऑप्शन अवेलेबल है तो आप उसको कंटिन्यू कर सकते हैं। अगर नहीं अवेलेबल है तो गूगल क्या करता है अपने आप से, या जीमेल क्या करेगा, आपको और भी ऑप्शन देंगे कि आप कैसे कैसे जीमेल अकाउंट आगे बनाने के लिए आपको यूज़र नेम का भी विकल्प देगा, आप कौन सा आपको अच्छा लग रहा है कौन सा आप सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर आपके पास पासवर्ड का ऑप्शन आएगा कि पासवर्ड आपको कैसे सेलेक्ट करना है, जो कि अल्फ़ा न्यूमेरिक फॉर्म में रहेंगे। जितना ज़्यादा अल्फ़ा न्यूमेरिक या सिलेक्शन आपका जितना टिपिकल होगा, जितना बढ़िया हो, उतना ही बढ़िया होता है। जैसे X Y Z at the rate one two nine four, आप इसमें टेक्स्ट भी डाल सकते हैं, सिंबल भी डाल सकते हैं, वर्ड्स भी डाल सकते हैं। तो इससे स्ट्रांगनेस उतनी ज़्यादा बढ़ेगी, आपकी वैल्यू बढ़ेगी, जिससे आपकी कोई और भी आपका कोई आईडी यूज़ ना कर पाए। फिर आएगा आपके नेक्स्ट स्टेप आएगा, जब आप ये कर लेंगे फिर साइन इन इंस्टेंट, फिर नेक्स्ट स्टेप आएगा। अगर ये सारे प्रोसेस पूरे हो जाएंगे तो नेक्स्ट स्टेप आएगा। जैसे ये आप देखिए लेफ्ट लेफ्ट साइड लिखा हुआ welcome to Google, means इसमें राहुल कुमार के नाम से एक आईडी बनाया गया है। फिर आपका इस सिक्योरिटी के लिए आप सपोज पासवर्ड भूल जाते हैं या कुछ भी भूल जाते हैं तो आपके पास ऑप्शन भी आएगा कि आप फ़ोन नंबर डाल के कैसे रिट्राइव कर सकते हैं। मान लीजिए पासवर्ड भूल गए तो आपके रिकवरी के लिए एक बेटर ऑप्शन रहेगा और सिक्योरिटी के लिए भी। ये सब सारी स्टेप अभी प्रशांत सर बहुत अच्छे से आपको बताएंगे कि कैसे कैसे खाता बनाया जाएगा। ये तो एक थ्योरेटिकल सेशन हम आपको बता रहे हैं। और डिस्प्ले पे आप देखिए एग्री, उसके टर्म्स कंडीशन आएंगे, कैसे आप यूज़ करेंगे, उनका डाटा कैसे आप प्रयोग करेंगे, वो सारे स्टेप्स आप पढ़ने के बाद आपको एग्रीमेंट पेपर आएगा, एग्रीमेंट पेज डिस्प्ले होगा, जिसको आप एग्री करके आगे के स्टेप में आप बढ़ सकते हैं। जब ये सब सारे प्रोसेस हो जाएंगे फिर आप देखिए साइन इन का ऑप्शन आएगा। सपोज लॉग आउट हो गया या फिर से सिक्योरिटी के लिए आ जाएगा। इसमें आप अपना मोबाइल नंबर डाल सकते हैं या आपने जो ईमेल आईडी बनाया है उसको डाल सकते हैं। ईमेल ऑप्शन जब आप डाल देंगे फिर नेक्स्ट स्टेप आएगा जिसको हम कहते हैं पासवर्ड। पासवर्ड डालने के बाद आप ईमेल की सर्विस को आप एक्सेस कर सकते हैं। पेज खुल जाएगा तो उसके नेक्स्ट स्टेप में आता है sign compose mail, page display होके आएगा। उसमें लेफ्ट हैंड साइड पे आप देखिए कंपोज का ऑप्शन दिया हुआ है, इनबॉक्स का ऑप्शन है, स्टैड का ऑप्शन है, स्नूज का ऑप्शन है, सेंड आइटम्स का ऑप्शन। ये भी प्रशांत सर ये भी प्रैक्टिकल सेशन में आपको बताएंगे कैसे कैसे क्या मेल कंपोज किया जाता है, आप किस चीज़ का कैसे क्या आप यूज़ करेंगे, क्या हाईलाइट करेंगे। जब आप कंपोज का यूज़ करेंगे तो जो ये पेज पे जो डिस्प्ले हुआ है न्यू मैसेज लिख के लिखा उसको आप पेज डिस्प्ले लिख के आएगा। तो आप टू में आप जो भी आपको एड्रेस देना, जिसके नाम भेजना है, आप उनका ईमेल डालेंगे। सब्जेक्ट में आप डालेंगे आपके किस विषय में भेजना है, आपका टॉपिक क्या है, क्या संबंधित, किस संबंध में ये पत्र है, आप उसको डालेंगे। फिर नेक्स्ट स्टेप में जो बड़ा सा ब्लॉक लिखा हुआ है उसमें आप जो है जो भी डिटेल आपको फिलअप करना है आप वो डाल देंगे कि ये डिस्क्रिप्शन आप उसमें डालें, किस संबंध में लेटर है। फिर नीचे आएगा, आप देखिए सीसी और बीसीसी लिखा है। सीसी मतलब होता है कार्बन कॉपी, जिसको प्रतिलिपि हम बोलते हैं, और बीसीसी होता है blind carbon copy. Blind carbon copy ये होता है कि आपको जिसे आप पत्र भेज रहे हैं वो हिडन फॉर्म में रहेगा, उनको नहीं दिखेगा, बट आप किसी और को पत्र भेज रहे हैं वो ब्लाइंड कार्बन कॉपी है। जिसके पास संदेश गया है वो नहीं दिखेगा कि ब्लाइंड कार्बन कॉपी किसको भेजा गया है।
जब आप ये प्रोसेस कर लेंगे तो आप मेल भेज सकते हैं, आप उसकी पुष्टि सेंट मेल में जाके देख सकते हैं कि मेल गया है कि नहीं गया है। अगर किसी संबंधित समस्या की वजह से इन केस आपका मेल नहीं गया है तो आप उसको आउटबॉक्स में जाके देख सकते हैं कि सपोज़ कभी नेटवर्क चला जाता है या फ़ाइल अपलोडिंग में आप कोई फ़ाइल अपलोड किए उसमें भी डिले हो रहा है तो आप आउटबॉक्स में जाके देख सकते हैं कि क्यों मेल नहीं जा रहा है और क्यों टाइम लग रहा है। अब हम नेक्स्ट स्टेप में चलते हैं, त्वरित संदेश प्रेषण, जिसको आज हम इंस्टेंट मैसेजिंग करते हैं। इंस्टेंट मैसेजिंग में हो गए जैसे फेसबुक मैसेंजर हो गए, लाइन हो गए हैं, सिग्नल हो गए हैं, व्हाट्सएप हो गए हैं, we chat हो गए हैं, और भी कई इंस्टेंट मैसेजिंग के कंपनीज हैं जो अपनी सर्विस प्रोवाइड करते हैं। बट आज के समय में जिसका सबसे ज़्यादा प्रयोग हो रहा है इसको कहते हैं व्हाट्सएप। व्हाट्सएप का बहुत ज़्यादा प्रयोग हो रहा है, जिसको हम गवर्नमेंट भी इंफॉर्मेशन शेयर करने के लिए यूज़ करती है, हम लोग भी अपने टेक्स्ट, वॉइस मैसेज या पिक्चर्स या वीडियोस भेजने के लिए भी यूज़ करते हैं, या वीडियो चैटिंग के लिए भी प्रयोग करते हैं, जिसका व्हाट्सएप का सबसे ज़्यादा प्रयोग हो रहा है। उसी के उसी की तरह ही फेसबुक भी, लाइन भी और भी कंपनियां अपनी as it is service provide कर रही हैं। बट इससे बिफोर 2005, जैसे सन 2000 के बाद देखा जाए तो मैसेंजर के रूप में सबसे ज़्यादा प्रयोग होता था याहू का। याहू का हम लोग जैसे अपने समय जैसे पढ़ाई करते थे या जो भी अपने एजुकेशन ग्रेजुएशन कर रहे थे इन सन 2005 2006, तो उस समय यही था कि याहू का मैसेंजर का हम लोग यूज़ करते थे साइबर कैफ़े में जाके चैट करने के लिए, वीडियो चैट का सबसे अच्छा ये ज़रिया माना जाता था, काफ़ी अच्छा भी लगता था। अब तो बहुत कॉमन चीज़ें हो गई कुछ ये सब due to more using process, इस वजह से ज़्यादा ही प्रयोग होने लगा है। अगर हिस्ट्री में जाए तो इसकी 1960 में ही स्टार्ट हो चुका था, बट सारे मैसेजेस जो भी होती थी ये टेक्स्ट मैसेज के ही फॉर्म में होती थी और बहुत ही पहले भी इनक्रिप्टेड फॉर्म में होती थी। बट आजकल इंक्रिप्शन प्रोसेस जो भी है, सारी प्रोसेस हैं बहुत ही अच्छे से, बहुत ही सिक्योर फॉर्म में प्रयोग हो रहे हैं। बट उसके पहले आप देखिए टर्म्स कंडीशन भी अपना वो प्रोटोकॉल यूज़ करता है। आप जैसे करंटली अगर हम आज की बात करें तो इसे थोड़ा रिवलरी चल रहा है व्हाट्सएप को लेके कि कहा जाता है सिक्योर नहीं है, सिक्योरिटी की प्रॉब्लम आ रही है। बट सिक्योरिटी की प्रॉब्लम इसीलिए है कि 8 फरवरी तक जैसे व्हाट्सएप ने अपना ऑप्शन दिया हुआ है कि उन अगर किसी को व्हाट्सएप यूज़ करना है तो हम जो टर्म्स कंडीशन दे रहे हैं आपको वो फॉलो करना पड़ेगा।
कि वो आपको डाटा को एक्सेस करेंगे, कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में आपके डाटा को एक्सेस करेंगे। अभी भी वो डाटा एक्सेस करते हैं, यूज़ करते हैं, जैसे फेस व्हाट्सएप है, फेसबुक का है, तो वो डाटा एक्सेस करते हैं, कहीं ना कहीं आपका वो डाटा सेव करते हैं, सेव करते हैं, यूज़ भी कर सकते हैं, किसी ना किसी मिसयूज़ भी हो सकता है। और इसी को टक्कर देने के लिए जैसे <clears throat> ये कंपनी टेलीग्राम हो गई है और सिग्नल, आप सुने होंगे सिग्नल भी उसी को ही अच्छा कंपटीशन दे रहा है। सिग्नल जैसे अपनी टर्म्स कंडीशन देती है कि हम आपकी डाटा को कहीं सेव नहीं करेंगे या आपको डाटा को कहीं हम चोरी नहीं करेंगे। जो आपको सपोज आपने कोई आपने किसी अन्य को किसी थर्ड पर्सन सेकंड पर्सन को आपने मैसेज भेजा तो आपको बीच में कहीं भी आपका डाटा कोई चोरी नहीं कर पाएगा। मतलब जो सेंडर है, जो यूज़र है और जिसके पास मैसेज जा रहा है, वो बीच में डायरेक्ट उन्हीं के पास ही वो डाटा शेयरिंग का ही जो भी इंफॉर्मेशन है वो सीधे उन्हीं, बीच में कोई और प्राइवेसी आपको छेड़ नहीं सकता है। इसलिए सिग्नल अच्छा कंपटीशन दे रहा है आज के समय में। अब हो गए हैं जैसे internet चैटिंग। Internet चैटिंग का यही एग्जांपल है, जैसे प्रीवियस पेज में मैंने बताया था कि व्हाट्सएप है, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, जो भी मैसेंजर है वो internet चैटिंग का ऑप्शन दे, जिसमें हम internet चैट यूज़ करते हैं, internet चैटिंग का प्रोसेस यूज़ करते हैं, जो कई फॉर्म फॉर्म में हो सकते हैं, फॉर्मेट में हो सकते हैं। वीडियो चैट हो सकता है, वॉइस चैट हो सकता है, ग्रुप चैटिंग हो सकती है, कई चीज़ें होती हैं जो internet चैटिंग के फॉर्म में हम उसको जान सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप आते हैं कि internet रिले चैट। ये internet रिले चैट जो एक सर्वर से दूसरे सर्वर पे internet रिले चैट के यूज़ करते हैं, ये भी एक टेक्स्ट के फॉर्म में ज़्यादा यूज़ होता है, जो इंक्रिप्टेड रहता है, बहुत ही सिक्योर रहता है। ये सर्विस पहले समय में जैसे याहू का यूज़ होता है, याहू डॉट कॉम बहुत जब ये सोशल नेटवर्किंग इतना यूज़ नहीं हुआ था तो internet रिले चैट का ज़्यादा ही प्रयोग होता था, जो कि यूज़र की जो यूज़ कर रहा है, जो टेक्स्ट भेज रहा है, उसको जिसको सेंडर जिसके पास जा रहा है केवल उसी के पास ही रहता था, और जो सर्वर रहता था उसी सर्वर जिस सर्वर पे जाता था उसके पास वो डाटा डायरेक्ट उससे ही शेयर करता है। मीन्स इंक्रिप्शन काफ़ी अच्छा ही रहता है, ये भी सिक्योर ही फॉर्मेट था, और बट आज के समय में इतना प्रयोग नहीं होता है। अब आते हैं सोशल नेटवर्किंग। सोशल नेटवर्किंग सेवाएँ उन लोगों की ऑनलाइन कम्युनिटी जो अपनी इच्छा पसंद गतिविधियों शेयर करना चाहते हैं। मीन्स जैसे हम कुछ एक्सप्रेस करना चाहते हैं, उसका हम प्रयोग करते हैं, जैसे फेसबुक हो गए, ट्विटर हो गया है, इंस्टाग्राम हो गए, इस समय सबसे ज़्यादा प्रयोग हो रहे हैं, लिंक्डइन हो गए हैं। अब फेसबुक की बात करें तो अपनी पसंद नापसंद वीडियो हुआ, ऑडियो हुआ या फ़ोटोज़ हो गया, शेयर करते हैं अपने ग्रुप के साथ, अपने कम्युनिटी के साथ, जिस जिसके साथ हम शेयर करना चाहते हैं या हम जिसको फॉलो करते हैं। उसी तरह इसकी एक और ब्रांच खुल गए, सब्सिडरी खुल गए, जैसे इंस्टाग्राम ने टाई अप किया हुआ है फेसबुक के साथ, वो भी एज इट इज़ फॉर्मेट में ही है कि अच्छे अच्छे फ़ोटोज़ शेयर होती हैं, अपनी वॉइस या टेक्स्ट जो भी है कंटेंट रहते हैं। आप कोई ग्रुप चलाना चाहते हैं, आप कोई सेवाएँ देना चाहते हैं, तो आप, आप सोशल नेटवर्किंग साइट के थ्रू दे सकते हैं। और जैसे ट्विटर ऑफिशियली सबसे ज़्यादा प्रयोग होता है, जैसे उसमें ब्रॉडकास्टिंग प्रोसेस होता है, मीन्स ट्विटर, उसमें देखिए आप चिड़िया बनी हुई है, मीन्स कि जैसे यही है कि आप कोई कुछ एक्सप्रेस करता, अपनी बात एक्सप्रेस करता है, तो जो जिसको फॉलो करेगा वो उसको शो करेगा। जैसे गवर्नमेंट कुछ भी अपना ब्रॉडकास्ट करती है, कुछ टाइप करके भेजता है, तो हम सपोज़ हम मोदी जी को फॉलो कर रहे हैं या किसी और पार्टीज़ को हम फॉलो कर रहे हैं, तो अगर हम उनको फॉलो कर रहे हैं तो जो कुछ भी अपनी बात वो कह रहे हैं हम उसको जान सकते हैं या देख सकते हैं। वो कई भी फॉर्मेट में होते हैं, जो टेक्स्ट होता है, ऑडियो और वीडियो किसी भी फॉर्मेट में हो सकते हैं। अब प्रसिद्ध सोशल नेटवर्किंग साइट के नाम जैसे फेसबुक है, ट्विटर है, लिंक्डइन है, इंस्टाग्राम है, व्हाट्सएप है, स्नैपचैट और टेलीग्राम भी है। अब ये सब काफ़ी अच्छे से मार्केट में अपनी वैल्यू शो कर रहे हैं कि क्या इनकी वैल्यू है। सर्च इंजन, अगर हम सर्च इंजन के बारे में बताएँ तो उसमें सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला, जैसे किसी चीज़ को वेब एड्रेस पे ऊपर टॉप पे डालने से पहले जैसे होता है, किसी को हमें किसी कंपनी की वेबसाइट नहीं मालूम है, या सपोज़ कहीं के बारे में हमें नहीं मालूम किसकी क्या वेबसाइट है, उसका डोमेन नेम नहीं मालूम है, तो हम सीधे उस व्यक्ति या किसी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में या किसी इमेज के बारे में उसको हम बॉक्स में जाके सर्च कर सकते हैं, जिसको कहा जाता है सर्च इंजन। सर्च इंजन को जो डिस्प्ले पेज होता है उसको हम शॉर्ट फॉर्म में एस ई आर पी कहते हैं। एस ई आर पी मतलब होता है search engine result page. Means मैंने अगर गूगल डॉट कॉम टाइप किया है तो आप देखिए गूगल पूरा पेज डिस्प्ले होगा, उसके नीचे जो बॉक्स सेंटर पे बना रहता है उसको हम क्या कहते हैं, सर्च इंजन रिजल्ट पेज। उस पर हम किसी की फ्रेज या सेंटेंस को उसके अंदर हम टाइप करेंगे। सपोज मान लीजिए मुंबई मैंने टाइप किया, तो मुंबई से संबंधित जो भी इंफॉर्मेशन है कि क्या, क्या इतिहास है मुंबई का, उसका इमेज हो गया, टेक्स्ट हो गया, वॉइस हो गया या वीडियो हो गया, वो सारा कुछ डिस्प्ले फॉर्म में आ जाएगा।
और जो भी इंफॉर्मेशन जो भी होता है, इंफॉर्मेशन डाटा बेस को रिजल्ट के आधार पर बताता है कि सबसे ज़्यादा क्या सर्च किया वो सबसे विस्तृत और बेहतर रिजल्ट कौन सा है। जो फर्स्ट पेज पर है वो तो जैसे आपने उत्तर प्रदेश ही टाइप किया तो उस पर कई रिजल्ट आ जाएंगे, ढेर सारे, बट सबसे ज़्यादा जो रिलायबल रिजल्ट होता है, जो बेस्ट रिजल्ट होता है, वो सबसे पहले दिखाएगा। आप देखिए इस पर लिखा हुआ है जिसमें तीन सर्च इंजन के डिस्प्ले इसमें लिखे हुए, जैसे गूगल का लिखा हुआ है, गूगल का सेंटर पे पेज है, उसमें लेंस जैसा बना हुआ, आप उस पर की फ्रेज, उसमें जो सर्च इंजन ऑप्शन है उसमें आप टाइप करके सर्च कर सकते हैं। और बिंग है, ये बिंग है माइक्रोसॉफ्ट की सर्विस है, ये भी एक सर्च इंजन का इसमें बार दिया हुआ है कि आप जो भी सर्च करना हो किसी भी लैंग्वेज में, किस लैंग्वेज में इंफॉर्मेशन आप चाहते हैं, इमेज चाहते हैं कि वीडियोस फॉर्मेट में चाहते हैं, या जिस फॉर्मेट में आपको सर्च करना हो आप बिंग में भी जाके आप टाइप कर सकते हैं। एज it is Yahoo का भी है, याहू कम, याहू तो अब अब कम यूज़ हो, याहू के कुछ भी आप जो भी इंफॉर्मेशन न्यूज़ के ऑनलाइन रिजल्ट या न्यूज़ के लिए भी इंटरनेट सेवाओं के लिए याहू सबसे अच्छा या सबसे ज़्यादा प्रचलित था किसी टाइम पे, बट गूगल इस समय उसको ओवरटेक कर लिया है और सबसे बेस्ट और जल्दी रिजल्ट गूगल ही देता है, इसलिए सबसे ज़्यादा प्रयोग होता है। अब हम आपको बताते हैं <clears throat> यूआरएल। यूआरएल को हम कह सकते हैं यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, मीन्स जिसको वेबसाइट का अद्वितीय नाम होता है, जिसको इंटरनेट पे जाना पहचाना जा सकता है। जैसे हर व्यक्ति की अपनी पहचान होती है। अनीता मैम, हेलो,
Yes sir, yes.
जी वरुण सर, आपकी आवाज आ रही है सर?
आवाज आ रही है?
हाँ जी, बिल्कुल क्लियर है sir, you may continue please.
URL, अगर हम यूआरएल के बारे में बताएं तो उसमें हर व्यक्ति की अपनी पहचान होती है, उसका होम एड्रेस होता है, एज इट इज जैसे आइडेंटिटी होती है, जिसको हम आज के समय में आधार बनाए, जैसे यूनिक आइडेंटिटी होती है, उसी तरह उसके उपयोग के लिए हर सर्वर पे हर वेबसाइट की एक अपनी यूनिक आइडेंटिटी होती है। अब आप इसको यूआरएल में हम स्पष्ट कर देते हैं, यूआरएल यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर नाम से मेंशन है, तो उसमें जो फर्स्ट पेज आप कोई भी एड्रेस डालेंगे, सपोज फर्स्ट पेज जो फर्स्ट पार्ट होता है उसको कहते हैं प्रोटोकॉल होता है, इसको कहते हैं हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है। मीन्स जो भी आपकी इंफॉर्मेशन है secured layer by secured layer by layer transfer होती है, मतलब सिक्योर फॉर्म में होती है, मीन्स इंक्रिप्टेड होती है, प्राइवेसी डाटा होता है, कोई और इंक्रिप्ट ना कर पाए। देन आता है W W W world wide web, जिसको हम कहते हैं सब डोमेन नेम। ये सभी भी वेब एड्रेस के पहले ही कंटेंट ये डाला जाता है। डब्ल्यू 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 मीन्स कि हम उसको ग्लोबली उस पार्ट को internet पे सर्च कर रहे हैं, डब्ल्यू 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 डॉट जिसको कहा जाता है। देन आता है डोमेन नेम। डोमेन नेम हो गया कि जिस कंपनी के बारे में जानना चाहते हैं या जिस सर्वर पे हम जिस जिसके बारे में इंफॉर्मेशन जानना चाहते हैं उसको हम डोमेन नेम के नाम से कह सकते हैं। देन आता है top level domain name, Google, जैसे गूगल डॉट कॉम है, टॉप लेवल डोमेन नेम वो हो गया कि आप कॉमर्शियली किसी चीज़ का इंटरनेशनली इसको आप किसी चीज़ को आप जानने का प्रयास कर रहे हैं। अगर यही होता इन होता तो मीन्स कि आप इंडिया में उसके बारे में जानकारी प्राप्त कर रहे हैं, या ईडीयू होता तो आप एजुकेशन से संबंधित उस मतलब उस वेब एड्रेस का फॉर्मेशन हुआ है, डोमेन नेम का फॉर्मेशन हुआ है। अब ये फाइल पाथ है, स्लैश फाइल पाथ जिसमें लिखा हुआ है जैसे index dot H T M L. ये आपको जैसे ये सारे आपने रिसोर्स नेम आपने टाइप कर लिए, फाइल पाथ ये हो गया है कि आप जिस चीज़ के बारे में डायरेक्टली आप अप्रोच करना चाहते हैं वो उस फाइल पाथ को ले जाके उस पर आपको डायरेक्ट आपको पहुंचा देगा। ये हो गया यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। अब आता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर के प्रोसेस कैसे, वर्किंग प्रोसेस क्या होता है। अब यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर है, क्या करेगा कि जैसे आप हर कंपनी का हर यूआरएल का एक अपना आईपी एड्रेस होता है और वो क्या होता है, न्यूमेरिकल फॉर्म में होता है। जैसे इसमें लिखा हुआ है गूगल का है आईपी एड्रेस है 64.233.167.99। मीन्स यही है कि इनका जो एड्रेस लिखा हो ये बाइनरी फॉर्म में है। अब जैसे अमेजन का हो गया है, अमेजन का है 192.0.2.44 है। ये इनका यूनिक यूनिक एड्रेस है जो बाइनरी फॉर्म में लिखा हुआ है। ये इजीनेस के लिए लिखा रहता है। जैसे ये तो इजी है नहीं भाई किसी को याद करना, नंबर को 64.233 तो बहुत टफ होता है। तो क्या करेगा डोमेन नेम को, क्या करेगा यू इसको जो जैसे Google W W W dot Google dot com, ये क्या है कि ये ह्यूमन रीडेबल डोमेन नेम कहा जाता है।
जैसे हम है कि ह्यूमन बीइंग को या किसी को उसको आसानी से वो डोमेन नेम याद रहे, अमेजन डॉट कॉम हुआ, उसको भी आसानी से सब कुछ याद रहे। अब इसको हम जैसे मैंने वेब एड्रेस पे मैंने इसको टॉप एड्रेस मैंने जो भी है मैंने टाइप कर दिया, तो सर्च क्या करे, मशीन क्या करेगा, वो मशीन अपने फॉर्म में करे, वो जो लिखा हुआ है वो बाइनरी फॉर्म में रीड करेगा। मीन्स सिस्टम को क्या करेगा, आईपी एड्रेस क्या करेगा, उसको ट्रांसलेट कर देगा बाइनरी फॉर्म में। इस तरह से जो ह्यूमन रीडेबल है वो मशीनरी फॉर्म में अपने वेबसाइट तक मशीन क्या करता है, वेब में सर्च करने में मदद कर देता है। और ये पहले इस समय बहुत कठिन होता था, पहले इसी बाइनरी फॉर्म में रहता था, बट इजीनेस के लिए ये एक नया इवोल्यूशन हुआ, नया सब कुछ खोजा गया, तो इस वजह से इंटरनेट ज़्यादा ही प्रचलित हो गया। हम नेक्स्ट पेज पे आते हैं, सिक्योर्ड साइट। आप देखिए, जैसे मैंने लिख आपको बताया था कि एच टी टी पी होता है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। अब आप देखिए एस बी इसमें लिखा हुआ मीन्स सिक्योर्ड। आप कोई भी पेज पे जाएंगे उस पर आप देखेंगे, कोई भी पेज आप सर्च इंजन पे जाके सर्च किया तो ऊपर उसी लिंक पे ले जाता है आपको, उस पर रहेगा H T T P S. Suppose आपने एक्सिस बैंक खोला या बैंक ऑफ बड़ौदा खोला या एस बी आई खोला, अगर एच टी टी पी एस नहीं लिखा हुआ है और ऊपर कट हो के आ रहा है, अगर वो डिस्प्ले पे कटा हुआ है या ग्रीन सिग्नल नहीं बन के आ रहा, मीन्स आप समझ लीजिए कि आपका पेज जो डिस्प्ले पे आ रहा है या जो भी आपको पेज लिंक ले गया है वो सिक्योर नहीं है। अगर ग्रीन बन के आ गया तो समझिए सिक्योर है, आप डायरेक्ट उसी एड्रेस पे जा रहे हैं जहां पे आप जाना चाहते हैं, मीन्स आपका डाटा सिक्योर है। कहीं भी ऐसे इंक्रिप्शन, जैसे अभी फ्लिपकार्ट का ही का अभी सेल वेल सेल चल रहा था, तो उसमें भी वो अपना एक जैसे हैकर्स होते हैं क्या करते हैं, अपना भी दूसरी साइट बना लेते हैं, दूसरी वेबसाइट बना लेते हैं। जो कई यूजर्स होते हैं वो अपनी सारी इंफॉर्मेशन शेयर कर देते हैं, सब कुछ शेयर कर देते हैं, अपना ओटीपी डाल देते हैं या जो भी आता है उसमें फिल करके आपके डाटा वो चोरी कर सकते हैं। अब आता है इसके एच टी टी पी एस के तीन फॉर्म होते हैं। एक होता है प्राइवेसी हो गया, प्राइवेसी मीन्स हो गया कि डाटा को इंक्रिप्ट करना। प्राइवेसी मतलब आपका डाटा जो क्लाइंट और सर्वर बीच में कोई दूसरा रीड ना कर सके। मीन्स आपने टाइप किया, मशीन ने उसको डायरेक्ट सर्वर पे ले जाके जो बैंक पे इंफॉर्मेशन जिसके पास जाना है वहीं पे ही जाए। मीन्स ये प्राइवेसी, कोई और बीच में आपकी साइट को हैक ना कर सके। सेकंड आ गया इंटीग्रिटी हो गया कि आपने जो डाटा डाला, जो आपने सर्च, जो भी आपने इंफॉर्मेशन डाल रहे हैं या सर्च कर रहे हैं, कोई आपके डाटा में कोई बीच में हैक करके चेंज तो नहीं कर रहा है। ये हो गया इंटीग्रिटी फॉर्म हो गया। अगर ये दोनों सब कुछ दोनों प्रोसेस ठीक होते हैं, ठीक होते हैं, देन आता ऑथेंटिकेशन आता है। इसमें क्या होता है, सिस्टम और क्लाइंट सर्वर के बीच में अपनी आइडेंटिटी प्रूव करनी पड़ती है, ये सही है या नहीं सही है। इसकी पुष्टि कैसे होता है, एच टी टी पी एस से पुष्टि होता है। जब ये तीनों स्टेप आपस में फॉलो हो जाते हैं, ये तीनों स्टेप प्राइवेसी, इंटीग्रिटी, ऑथेंटिकेशन, जब ये तीनों स्टेप हो जाते हैं तभी वो एच टी टी पी एस उसको वेरीफाई करके आपको सिक्योर्ड साइट पे ले जाता है। इसको जैसे है लिखा हुआ है S S L secured socket layer, इसमें H T T P S secured socket layer का यूज होता है। वो इंक्रिप्टेड फॉर्म में डाटा रहता है, सिक्योर करके आपको सही जगह पे पहुंचाने की पुष्टि करेगा वो। अब हम बात करें e governance e governance website. आजकल हम कई सुविधाओं का प्रयोग करते हैं कि ई गवर्नेंस क्या है, कई सर्विस यूज कर रहे हैं, जैसे सभी सरकारी कार्यों को ऑनलाइन सर्विस का जनता सॉरी ऑनलाइन सर्विस के माध्यम से जनता तक आसानी से पहुंचाना, जिससे कि सरकारी कार्यालयों एवं जनता दोनों के पैसे और समय की बचत हो सके। अब इसकी सर्विस का हम बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, जैसे कई सर्विस हैं, जैसे डीटीएच रिचार्ज हो गया, टेलीफोन हो गया, या मोबाइल रिचार्ज हो गया, बिजली का बिल हो गया, ऑनलाइन पैन, ऑनलाइन अपना इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करना या पैन कार्ड बनवाना, जो भी सर्विस है आजकल इसका ई गवर्नेंस का बहुत ही ज़्यादा प्रयोग हो रहा है। अब जैसे सरकार की आम नागरिकों के लिए उपलब्ध सुविधाओं को इंटरनेट माध्यम से उपलब्ध कराना को कहते हैं। अगर इसकी हिस्ट्री में हम जाएं, इसकी स्थापना 1970 में और भारत में जो है 1970 में ही गवर्नमेंट ने सबसे पहले ये प्रोसेस यूज़ किया था। और सबसे पहले जो इस समय में प्रयोग होता है एनआईसी, जिसको हम नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर के नाम से जानते हैं, जैसे मूलभूत सुविधाएं हो गई, उसके थ्रू ही सब कुछ ऑनलाइन प्रोसेस उन्होंने स्टार्ट। अब हम इसकी सुविधाएं के बारे में जानना चाहते हैं, जैसे आजकल जीएसटी के सारे कार्य ऑनलाइन ही हो रहे हैं, बिजली हो गया, पानी हो गया, टेलीफोन हो गया, मोबाइल और भी कई चीज़ें हो गए। और अगर हम जैसे ऑनलाइन बुक करते हैं, जैसे पेटीएम का प्रयोग करते हैं या आईआरसीटीसी का प्रयोग करते हैं, जिसमें ट्रेन, हवाई जहाज़ और भी टिकट की ऑनलाइन ही बुक करते हैं, जिससे हम भीड़ से और समय की बचत भी कर सकें। अब इसके चार स्टेप होते हैं, चार प्रकार होते हैं। जैसे होता है गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट होते हैं, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट होता है, जिसमें गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट मतलब गवर्नमेंट आपस में अपनी इंफॉर्मेशन शेयर करती हैं, जो भी गवर्नमेंट इंफॉर्मेशन अपने डिपार्टमेंट के थ्रू करती हैं। फिर आते हैं गवर्नमेंट टू सिटीजन हो गए। गवर्नमेंट टू सिटीजन जैसे सारी सर्विस हो गए, आधार हो गए, जाति प्रमाण पत्र हो गया, आय प्रमाण पत्र हो गए, ये सब गवर्नमेंट टू सिटीजन जो है ऑनलाइन सुविधा प्रदान करते हैं। फिर आ गया गवर्नमेंट टू बिजनेस, मीन्स अगर बिजनेसमैन के थ्रू अगर कोई वो अगर कोई तरीका अपना या बिजनेस पर्पज से कुछ भी शेयर करना चाहते हो, वो गवर्नमेंट टू बिजनेस में आ जाएंगे। फिर आता है गवर्नमेंट टू एम्प्लॉय, मीन्स सरकार अगर अपने एम्प्लॉय से, अपने कर्मचारियों से कुछ भी इंफॉर्मेशन शेयर करना चाहती है या कोई भी ऑर्डर करना चाहती हो या कुछ भी कोई काम करना चाहती हो, वो गवर्नमेंट टू एम्प्लॉय में, एम्प्लॉय कैटेगरी में आ जाएंगे। अब हम आगे की स्टेप्स जो भी प्रैक्टिकल सेशन है श्री प्रशांत चौधरी सर करेंगे। Thank you for this session. Prashant sir.
Yeah. Am I audible, sir?
Yes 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 sir.
Yeah. Thank you, sir. Thank you very much. Thank you, sir. आपने काफी अच्छा बताया यहाँ पर पूरा, और काफी अच्छा आपने पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन दिया है उसको वर्बली, और आशा करते हैं कि काफी लोगों को वो अच्छा भी लगा होगा और काफी कुछ सीखने को भी मिला होगा। तो जैसे सर ने अभी आपको सारी डिटेल्स बताई।